हेलो जी नमस्कार, welcome to EduFiber education. मैं अजय सर आज आपके लिए JSSC CGL या फिर सीएचएसएल के लिए आपके कंप्यूटर में टॉप 20 क्वेश्चनों का संग्रह यानी सेट 27 लेकर के आ गया हूं। क्या? जिसमें रहता है टॉप 20 क्वेश्चन जो आपके लिए सिलेक्टेड वीवीआई और प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों का संग्रह होता है। इससे पहले आपको एक से लेकर के 26 यानी 26 तक के जो भी कंप्यूटर प्रैक्टिस सेट हो चुका है आप उसे बेहतर तरीके से देख सकते हो। उसके बाद आप 27 में आकर के आप स्कोर बता करके आगे बढ़ सकते हो। यानी आपको जो मैं सेट करवा रहा हूं, प्रैक्टिस सेट करवा रहा हूं, उसमें आपको अंत में कमेंट करके बताना है कि आपका टॉप 20 में से स्कोर क्या रहा है। तो चलिए सेशन को फटाफट स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज जो है, आज 27 जो प्रैक्टिस सेट है वो आपके लिए टॉप 20 क्वेश्चन का क्या पिटारा लेकर के आया है। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्या है भाई? पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि which of which of the following type of a computer is also known as notebook. भाई किस प्रकार यहाँ जो निम्नलिखित में से एक प्रकार का वो कौन सा कंप्यूटर है जिसे नोटबुक के रूप में जाना जाता है या नोटबुक के नाम से भी जाना जाता है? वो क्या हो जाएगा? माइक्रो कंप्यूटर, मल्टी कोर या फिर वर्क स्टेशन या लैपटॉप कंप्यूटर। भाई साहब यहाँ जो नोटबुक के नाम से जाना जाता है वो हमारा लैपटॉप कंप्यूटर है। क्या? Laptop computer is known also known as notebook, यानी लैपटॉप कंप्यूटर को हम नोटबुक के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि रिकॉर्ड्स, भाई साहब records everything you type on your PC to retrieve your login names, password and other sensitive information. भाई साहब बोल रहा है क्या अपने लॉगिन पासवर्ड या फिर अन्य संवेदनशील जानकारी जो होती है उसे प्राप्त करने के लिए आपके पीसी पर जो भी आप टाइप की जाने वाली चीज है उसको वो रिकॉर्ड करता है। कौन रिकॉर्ड करता है भाई ये सारा जानकारी को? तो देखो यहाँ पर रैमसवेयर या फिर किलोगर या वायरस या वर्म। तो भाई साहब ये जो किलोगर है, क्या किलोगर जो है, सॉरी किलोगर जो है वो क्या करता है, हमारे सारे जो हमारे पीसी में जो भी अपना पासवर्ड हो गया, लॉगिन पासवर्ड हो गया, जो भी जानकारी हो गया, वो हमें क्या करता है, हर चीज को वो रिकॉर्ड करता है। कौन? किलोगर, है ना। तो right option B is right, क्या हो जाएगा हमारा किलोगर, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि crypto locker is a form of which of the following. बोला क्रिप्टो लॉकर जो है निम्नलिखित में से किसका एक रूप है? ये जो आपका क्रिप्टो लॉकर है वह किसका रूप है भाई? रैंसमवेयर, एडवेयर, वॉर्म्स, स्पेवेयर। तो ये जो आपका क्रिप्टो लोकर है वो रैंसमवेयर का ही क्या है, एक रूप है, एक स्वरूप है, उन्हीं का एक पार्ट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप अगर इसे देख लेते हो और ये सिलेक्टेड प्रीवियस ईयर बीबीआई क्वेश्चनों का संग्रह है, आप इसे अगर बढ़िया से देख लेते हो तो आपका कंप्यूटर में टॉप ट्वेंटी में स्कोर करने से कोई नहीं रोक सकता है। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे कि which one of the following folder is use to store deleted emails. इसमें से वह क्या बता रहा है कि डिलीट किए गए ईमेल्स को स्टोर करने के लिए निम्नलिखित में से किस फोल्डर का उपयोग किया जाता है। आपका ईमेल में कुछ भी डिलीट हो जाता है तो उसको आप रिस्टोर करने के लिए क्या करते हो भाई साहब? ट्रेस, इनबॉक्स, ड्राफ्ट, स्पैम, क्या करते हो? किस प्रकार का फोल्डर का उपयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है? तो वो हमारा हो जाएगा ट्रेस। क्या हो जाएगा? ट्रेस, है ना। चलिए नेक्स्ट देखिए, next question, hold address of the active memory location. भाई सक्रिय मेमोरी स्थान का पता रखता है, कौन रखता है भाई? प्रोग्राम काउंटर रखता है, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर रखता है, स्टैक रजिस्टर ये पॉइंट रखता है, या इंस्ट्रक्शन रजिस्टर रखता है। ये जो आपका जो सारा जो अस्थाई स्थान का पता रखता है, सक्रिय मेमोरी जो है, कौन सा सक्रिय मेमोरी स्थान का पता रखता है भाई? देखो यहाँ पर, तो वो आपका हो जाएगा memory address register. Memory address register क्या करता है? वो करता है hold address of the active location. कौन? Memory address register holds address of the active memory location. Okay, option number B is right. चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि was was the first browser to display image in line with the text instead of displaying image in a separate windows. भाई एक अलग विंडो के छवियों को प्रदर्शित करने के बजाय पाठ के साथ छवियों को क्या करता है, इनलाइन प्रदर्शित करने वाला पहला ब्राउजर था। भाई कौन कौन सा वो पहला ब्राउजर है? लिनक्स है, ओपेरा है, मोजेक है, मोजिला है। तो यहाँ आपका जो क्या हो जाएगा, मोजेक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number C will be the right answer, Mosaic. क्या मोजेक जो है वो आपका Mosaic was the first browser to display image in line with the text instead displaying image in the separate windows. Okay, चलिए मोजेक हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि which among the following is not an मैग्नेटिक स्टोरेज बता रहा है कि इनमें से कौन जो है मैग्नेटिक स्टोरेज नहीं है, कौन नहीं है? मेमोरी कार्ड नहीं है, या फिर विंचेस्टर डिस्क नहीं है, या मैग्नेटिक टैप नहीं है, या फ्लॉपी ड्राइव नहीं है। भाई साहब इसमें से कौन जो है वो आपका मैग्नेटिक स्टोरेज नहीं है? कौन मैग्नेटिक स्टोरेज नहीं है? तो देखिए यहाँ पर मेमोरी कार्ड जो है, कौन मेमोरी कार्ड जो है वो आपका मैग्नेटिक स्टोरेज नहीं है, ठीक है, मैग्नेटिक स्टोरेज नहीं है वो कौन? आपका जो मेमोरी कार्ड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि which among the following statement is incorrect for the input device. इनमें से कथन दिया हुआ है कि कौन जो है इनकरेक्ट है, कौन सा कथन असत्य है, इनकरेक्ट है इनपुट डिवाइस को लेकर के। इनपुट डिवाइस को लेकर के इनमें से एक कथन है जो बिल्कुल गलत है, वो आपको बताना है। तो देखो यहां पर क्या बता रहा है कि input devices accepts user data, भाई ये तो सही है, एक्सेप्ट करता है वो। Input devices are also called the peripheral device, ठीक है, ये कुछ हजम नहीं हो रहा है। Input devices help computer in receiving data, भाई बिल्कुल सही। Optical mark reader is an input device, हाँ भाई बिल्कुल सही है। तो देखो optical mark reader is an input device, ये भी है। Input devices help computer into receiving data, हाँ भाई रिसीविंग डेटा करता है वो, मदद करता है। Input device are also called the peripheral device, भाई साहब ये बिल्कुल गलत है। तो यहां पर हमको क्या बता रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है इनकरेक्ट है, किसको लेकर के, इनपुट डिवाइसेस को लेकर के। तो वो हमारा ये है कि इनपुट डिवाइस को हम लोग जो है पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं, भाई नहीं पेरिफेरल डिवाइस नहीं कहते हैं, है ना। तो ये हमारा इनकरेक्ट है। तो option number B will be the right answer, B is right, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, is the bit rate of the available of consumed information capacity expressed typically in the metric multiples of the bits per second. बता रहा है कि उपलब्ध या उपभोग की गई सूचना क्षमता की बिट दर आमतौर पर प्रति सेकंड बिट्स के मीट्रिक गुणों को व्यक्त की जाती है। हैं किसके? फ्रीक्वेंसी के, स्पीड के, या फिर प्रोटोकॉल, या फिर बैंडविड्थ। तो भाई साहब राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा आपका बैंडविड्थ। क्या? बैंडविड्थ, बैंडविड्थ जो होगा, bandwidth in the bits rates of the available to consumed information capacity expressed typically in metric multiples of the bits per second। ठीक है, ये जो आपका बैंडविड्थ उपलब्ध या उपभोग की गई सूचना को क्या करता है, क्षमता की बिट दर को आमतौर पर प्रति सेकंड बिट्स के मीट्रिक गुणों को के बारे में क्या किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। ठीक है, चलिए D will be the right answer. चलो।
आप भी कमेंट करके फटाफट बताइएगा कि आपका कौन सा ऑप्शन सही होने वाला है, ठीक है। और फटाफट कमेंट करते चले जाना कि सर ए होगा, बी होगा, सी होगा, जो भी होगा। और अंत में कमेंट करके ये जरूर बताना कि आपका आज का स्कोर जो है टॉप ट्वेंटी में से क्या रहा है, जैसे कि आप हर एक वीडियो में करते आ रहे हो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। आपके सामने के which of the following options refer to the layout arrangement of the different devices in network. बता रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो किसी नेटवर्क में विभिन्न उपकरणों की लेआउट व्यवस्था को क्या करता है, संदर्भित करता है। भाई साहब कौन क्लोज सिस्टम करता है, हैं, या फिर नेटवर्क टोपोलॉजी करता है, या ओपन सिस्टम करता है, या ट्रांसमिशन मोड करता है। तो यहाँ पर जो है कौन रेफर टू लेआउट, देखो refer to layout arrangement of the different device in network है, कौन करता है, तो वो आपका करता है नेटवर्क टोपोलॉजी। क्या बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि network topology refers to the layout arrangement of the different devices in a network, ठीक है, कौन, नेटवर्क टोपोलॉजी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the diameter of a blue ray disc. भाई पूछ रहा है आपसे ब्लू रे डिस्क का डायमीटर क्या है। तो देखो यहाँ 110 mm का, 115 mm का, 120 mm का, 100 mm का। तो ये जो ब्लू रे डिस्क है ये एक प्रकार का डिस्क है, ठीक है। इसका जो बता रहा है कि इसका रेडियस या डायमीटर, हाँ सॉरी रेडियस बोलो, डायमीटर क्या है, व्यास कितना है, ठीक है। तो इनका जो है डायमीटर जो है वो 120 है, कितना, 120 mm है और 4.75 इंचेज है ना, 4.75 इंचेज है, ठीक है। चलिए option number C will be the right answer. 120 mm का होता है और 4.75 इंचेज का होता है आपका कौन, ये ब्लू रे डिस्क है ना, एक प्रकार का ये सीडी डिस्क है, से ना, कॉम्पैक्ट डिस्क है, सीडी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि the unit is that part of the CPU which controls और direct the operations of the processor. इकाई सीपीयू का वह भाग है, कौन कौन सा इकाई जो है वो सीपीयू का वह भाग है जो प्रोसेसर के संचालन को नियंत्रित या निर्देशित करता है। भाई साहब देखो यहाँ पर बहुत ही इजी प्रश्न है आपके लिए और इजी के साथ साथ बहुत ही वीवीआई प्रश्न है। इसी प्रकार का प्रश्न जो आपको 100% एग्जाम में देखने को मिलता है। क्या बता रहा है कि कौन सा यूनिट है ठीक है, कौन सा इकाई है जो कि part of the CPU which controls of direct the operations of the processor, यानी वह ऐसी इकाई सीपीयू का वह भाग है जो प्रोसेसर के संचालन को नियंत्रित या फिर निर्देशित करती है। वो कौन है? तो आपका डेटा हो सकता है, अरिथमेटिक लॉजिक हो सकता है, मेमोरी हो सकता है या कंट्रोल हो सकता है। तो D will be the right answer, D is आपका करेक्ट है बिल्कुल कि कंट्रोल यूनिट क्या हो जाएगा, कंट्रोल यूनिट है ना। The control unit is that the part of the CPU. Control unit जो है सीपीयू का एक पार्ट है जो कि क्या करता है, विच कंट्रोल्स, देखो यहां से direct to the operation of the processor, ठीक है, क्या हो जाएगा, कंट्रोल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि net banking is also known as. लो भाई आप इससे भली भांति परिचित हो, आप जानते हो, हमेशा कहीं ना कहीं आपको ये वर्ड सुनने को मिलता है, क्या, नेट बैंकिंग है। Net banking is also known as, net banking को और किस नाम से जाना जाता है भाई साहब, देख लो, ई प्रोसेस या फिर ई कॉमर्स के नाम से, ई ट्रांसफर या फिर ई बैंकिंग के नाम से जाना जाता है। तो भाई साहब बहुत ही इजी प्रश्न है, जल्दी से कमेंट करके बता दो इसका Answer क्या होने वाला है और कौन सा ऑप्शन मेरा सही है। तो देखो D will be the right answer, e banking के नाम से हम लोग जानते हैं नेट बैंकिंग को। नेट बैंकिंग को किस नाम से जानते हैं, ई बैंकिंग के नाम से हम लोग नेटवर्क क्या नेट बैंकिंग को जानते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है कि which of the following is not an part of an email address. बता रहा है कि इनमें से कौन जो है वो आपका ईमेल का एक पार्ट नहीं है, अंग नहीं है, भाग नहीं है। तो देखो क्या है, फोटो, ईमेल सेवा प्रदाता का डोमेन यानी ईमेल सर्विस प्रोवाइडर डोमेन या फिर सिंबल या यूजर नेम। देखो भाई आप जब ईमेल यूज करते हो यूजर नेम भी चाहिए, सिंबल भी होता है और ये ईमेल सर्विस प्रोवाइडर भी होता है। आपको यहाँ जो फोटो है, फोटो है वो एक ईमेल क्या है, ईमेल एड्रेस का जो है पार्ट नहीं है फोटो। तो A will be the right answer, आपका जो फोटो होगा वो आपका करेक्ट Answer होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि identify whether the following statements are true और false with the reference to the MS Word 2010। भाई साहब एमएस वर्ड 2010 में आपको बताना है, ये स्टेटमेंट दिया गया है कि कौन ट्रू है और कौन फॉल्स है, यानी कौन सत्य है और कौन असत्य है। तो सबसे पहले यहां पर दो स्टेटमेंट दिया गया है, दो स्टेटमेंट दिया गया है, है ना। दोनों स्टेटमेंट को आपको बढ़िया से पढ़ना है और बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट आपका ट्रू है और कौन सा फॉल्स है, कौन सत्य है और कौन सा असत्य है। तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि a templates can be selected while creating a new documents, यानी एक नया दस्तावेज बनाते समय क्या एक टेम्पलेट का चयन किया जा सकता है। हम्म, भाई बताओ जल्दी से, क्या हाँ भाई किया जाता है। उसके बाद बता रहा है दूसरा स्टेटमेंट क्या बता रहा है कि the keyboard shortcut for going to the end of the document is shift plus end. देखो भाई साहब गड़बड़ मुझे यहीं पे लग रहा है। अब गड़बड़ क्या बता रहा है, यहां पर बता रहा है कि शिफ्ट प्लस एंड को हम लोग क्या करते हैं, शॉर्टकट की के रूप में उपयोग करते हैं। किसके लिए, किसके लिए, going to the end of document, यानी किसी भी डॉक्यूमेंट को एंड तक जाने के लिए। अब कोई डॉक्यूमेंट को हम खोले हैं और उसका एंड में जाना है, कहाँ जाना है, उसके एंड में जाना है, तो हम लोग क्या करते हैं, शिफ्ट प्लस एंड दबाते हैं। ये दूसरा स्टेटमेंट बता रहा है। क्या ये हम लोग करने के लिए किसी भी डॉक्यूमेंट्स या किसी भी पेज को खोलते हैं और कुछ लिखना होता है तो हमें क्या, हमें वो स्क्रॉलिंग करके या हमारा जो कर्सर है वो उसको हम कहाँ लाते हैं, हैं क्या करते हैं, दस्तावेज के अंत तक जाने के लिए कीबोर्ड का कौन सा शॉर्टकट दबाते हैं। ये स्टेटमेंट बता रहा है सेकंड नंबर की शिफ्ट प्लस एंड को दबाते हैं। नहीं, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। हम लोग शिफ्ट प्लस एंड को नहीं दबाते हैं, किसको दबाते हैं, हम लोग दबाते हैं control plus, control plus end को दबाते हैं। कंट्रोल प्लस एंड को दबाएंगे तो हम लोग पहुंच जाएंगे सीधे उस डॉक्यूमेंट का एकदम नीचे में। और भाई साहब अगर शिफ्ट प्लस एंड को दबाते हैं, अगर शिफ्ट प्लस एंड को दबाएंगे तो क्या होगा, वो पूरा चीज सिलेक्ट हो जाएगा एक साथ और एंड में आएगा। क्या पूरा चीज एक साथ सिलेक्ट हो जाएगा, सारा चीज, है ना। तो यहां इसका मतलब क्या कि जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो हमारा ट्रू है और जो सेकंड स्टेटमेंट आया वो हमारा फॉल्स है। पता चल गया कि जो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट है वो हमारा बिल्कुल ट्रू है और जो सेकंड स्टेटमेंट है वो हमारा फॉल्स है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए दिया है कि एक स्टेटमेंट असत्य है यानी फॉल्स है, दूसरा भी फॉल्स है, बिल्कुल गलत नहीं। अब देखो बता रहा है कि फर्स्ट स्टेटमेंट ट्रू है, दूसरा भी ट्रू है, बिल्कुल गलत। अब सी बता रहा है कि पहला स्टेटमेंट फॉल्स है और दूसरा वाला ट्रू है, भाई साहब गलत। और डी ऑप्शन क्या बता रहा है कि फर्स्ट वाला ट्रू है, तो देखो फर्स्ट वाला तो ट्रू है ही और दूसरा वाला स्टेटमेंट फॉल्स है, बिल्कुल सही जवाब। क्यों? क्योंकि देखिए यहां पर हमने बताया कि ये templates can be selected while creating a new documents, बिल्कुल सही, तो ये ट्रू हो गया, ट्रू मतलब सत्य हो गया। The keyboard shortcut for the going to the end of the documents of the shift plus end, ये आपका बिल्कुल गलत है क्योंकि हम लोग शिफ्ट प्लस एंड नहीं करते, हम लोग कंट्रोल प्लस एंड करते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है यानी फॉल्स है। जब ये फॉल्स है तो स्टेटमेंट वन बता रहा है कि बिल्कुल ट्रू है, स्टेटमेंट टू बता रहा है बिल्कुल फॉल्स है, तो option number D will be the right answer, option number D will be the right answer होगा। क्या डी आपका राइट आंसर होगा? समझ में आ गया? बढ़ते हैं आगे, क्लियर? चलिए।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि which of the following is the correct categorization of volatile semiconductor memory based on the data retention capabilities, यानी डेटा अवधारणा क्षमता के आधार पर निम्नलिखित में से कौन जो है अस्थिर ऊर्ध्वचालक मेमोरी का सही वर्गीकरण है? भाई SRM and ROM, DRM and ROM, RAM and ROM and SRM and DRM. बता दो जल्दी से इसमें से कौन जो है वो वोलेटाइल सेमीकंडक्टर मेमोरी बेस्ड है जो कि हमारे डेटा को रिटेंशन कैपेबिलिटी देता है, है ना, क्या करता है, क्षमता के आधार पर बांट देता है। तो कौन? SRM and ROM, DRM and ROM, RAM and ROM and SRM and DRM. तो भाई साहब आपका जो राइट आंसर होगा वो हमारा डी होगा। कौन? एसआरएम, क्या? एसआरएम, एसआरएम और डीआरएम, है ना, डीआरएम। अब बोलोगे सर एसआरएम का फुल फॉर्म क्या होता है, डीआरएम का फुल फॉर्म होता है। जी बिल्कुल सही मेरे दोस्त, आपसे जब हमेशा प्रश्न पूछा जाता है कभी-कभी शॉर्ट फॉर्म को बताया जाता है कि एसआरएम स्टैंड्स फॉर या फिर डीआरएम स्टैंड्स फॉर या फिर एसआरएम का संक्षिप्त रूप बताइए या डीआरएम का संक्षिप्त रूप बताइए, तब आप फंस जाते हो। तो आपको जानना चाहिए जो आपका एसआरएम, सबसे पहले तो रैम का जानते ही हो क्या होता है, हैं? रोम का जानते ही हो क्या होता है, random access memory, read only memory, है ना। तो इसके आगे क्या लगा हुआ है, इसके आगे लगा हुआ है एस और इसके आगे लगा हुआ है डी, है, इसके आगे एस, एस रैम हो गया और डी रैम हो गया, है ना, सॉरी रैम। अब बताइए यहां पर जो आपका एस है वो स्टैंड्स करता है किसको, स्टेटिक्स, स्टेटिक। अब देखो एस स्टैंड करता है स्टेटिक को, यानी स्टैटिक्स रैंडम एक्सेस मेमोरी है, और डी जो यहां पर स्टैंड करता है वो हो जाता है डायनेमिक। क्या हो जाएगा, डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। स्टेटिक्स हो गया और ये हो गया डायनेमिक, यानी एस रैम, एस रैम का, एस आर एम का क्या हो जाएगा, स्टैटिक्स रैंडम एक्सेस मेमोरी है, और फिर डी रैम का क्या हो जाएगा, डायनेमिक है, dynamic random access memory. Clear. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है कि which of the following types of hackers also known as crackers hack to gain unauthorized access to a system and harm its operation steals sensitive information. है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के हैकर्स जिन्हें क्रैकर्स के रूप में भी जाना जाता है सिस्टम के अनधिकृत पहुंच प्राप्त करने के लिए हैक करते हैं और इसके प्रचालनों को हानि पहुंचाने या संवेदनशील जानकारी क्या करते हैं, हमसे चुरा लेते हैं। तो हम लोग भाई उसको हैं किस प्रकार से, red hat, grey hat, white hat या ब्लैक हैट है। Which of the following type of hackers, किस प्रकार के hackers, black hat, white, grey और रेड। तो ये जो ब्लैक, ब्लैक हैट हैकर्स होते हैं वे क्या करते हैं, क्या करते हैं, सारा डेटा को क्या कर अधिकृत रूप से पहुंच करके वो हमारे सिस्टम को हैक कर लेता है, हमारे प्रचालन तंत्र को हैक कर लेता है और वो फिर क्या करता है, सारा चीज हमसे चुरा ले जाता है। कौन? ब्लैक हैट हैकर्स, है ना। Option number D will the right answer. अगला देखिए, an erasable programmable read only memory यानी ई प्रोम, है ना। EPROMs retains its content until it is expose to the, भाई साहब एक इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड ओनली जो मेमोरी पर सामग्री या कोई कंटेंट तब तक बनी रहती है जब तक कि यह किसके संपर्क में ना आ जाए। भाई साहब किसके संपर्क में, देखो अल्ट्रावायलेट लाइट के रूप में या फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नल के सही में, मैग्नेटिक सिग्नल के क्षेत्र में, रेडियो सिग्नल के ये में है संपर्क में जब तक ना आ जाता हो तब तक ये क्या करता है कि यह सामग्री को बनाए रखता है। कौन? तो जब तक यह अल्ट्रावायलेट लाइट के संपर्क में नहीं आता तब तक ये सारा चीज है क्या रहता है, बनी रहती है। यानी an erasable programmable read only memory retains its contents until it expose to the क्या, अल्ट्रावायलेट है, सॉरी अल्ट्रा वायलेट लाइट, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि मींस सेंडिंग डेटा और a file from your computer on the internet. सबसे इजी प्रश्न है, है इजी प्रश्न है आपके लिए। जल्दी से कमेंट करके बता दो क्या होने वाला है इसका आंसर। क्या देखो, मींस सेंडिंग क्या, डेटा और file from your computer on the internet. भाई साहब का अर्थ है आपके कंप्यूटर से इंटरनेट पर डेटा या फाइल को भेजना। किसके द्वारा है, किसका मतलब होता है, एसेसिंग का मतलब होता है, अपलोडिंग का मतलब होता है, या डिलीटिंग का मतलब होता है, या डाउनलोडिंग का मतलब होता है, हैं? तो आपका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अपलोडिंग। क्या हो जाएगा? Uploading. Uploading means, uploading means sending data और a file from your computer on the internet, है, ऑन द इंटरनेट। यानी अपलोडिंग, अपलोड करने का अर्थ है कि आपके कंप्यूटर से इंटरनेट पर डेटा या फाइल को ट्रांसफर करना, भेजना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि which of the following keyboard shortcut is used to enter a new line in the same cell in worksheet in MS Excel 2010। MS Excel 2010 में वर्कशीट में एक ही सेल के एक नई लाइन प्रविष्ट करने के लिए क्या किया जाता है? क्या किया जाता है? क्या किया जाता है? जल्दी से बताइए फटाफट।